हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपके साथ एक बहुत ही इम्पोर्टेंट अपडेट शेयर करने जा रहे हैं Central Government के recruitment के संबंध में। और अगेन आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें, और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे कि नोटिफिकेशन आपके पास आते रहें जैसे ही हम कोई न्यू नया वीडियो अपलोड करेंगे। तो जैसा कि आप आपकी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये न्यूज़ पब्लिश हुई है अभी आफ्टरनून में, क्योंकि आज ही यूनियन कैबिनेट ने एक नया प्रपोजल अप्रूव करा है जो सारे उन्हीं उन सारे अभ्यर्थियों, उन सारे कैंडिडेट्स को के लिए बहुत महत्वपूर्ण है जो Central Government से रिलेटेड जॉब्स में अप्लाई करते हैं। केंद्र सरकार की भर्तियों में जो लोग अपने आप अपना आवेदन करते हैं, चाहते हैं या हर साल करते हैं। तो इसमें यूनियन कैबिनेट ने एक National REcruitment agency को मंजूरी दी है। जो National REcruitment agency है वो अभी कराए जाने वाले 20 अलग-अलग एंट्रेंस एग्जाम जो भी Non Gazetted पोजीशंस के लिए होते हैं उनको वो सुपरसीड करेगी, मतलब वो उन सबके ऊपर होगी। और अभी उन 20 अलग-अलग एंट्रेंस एग्जाम की जगह पे एक सिंगल एंट्रेंस एग्जाम होगा। और इस चीज का फायदा करीब ढाई करोड़ एस्पिरेंट्स को होने वाला है जो हर साल करीब सवा लाख के करीब जो केंद्र सरकार में भर्तियाँ निकलती हैं, Central Government में जो recruitment होता है उसमें वो अप्लाई करते हैं। तो उन सब के लिए बहुत अच्छी खबर है, क्योंकि अगर अभी आपको 20 अलग-अलग फॉर्म नहीं भरने पड़ेंगे, आपको उन सारी उन सारी वेबसाइट्स पर जाकर उनकी डेट्स नहीं देखनी पड़ेंगी, रादर एक सिंगल एंट्रेंस एग्जाम आपको देना पड़ेगा फर्स्ट लेवल पे, और उसके बाद अलग-अलग डिपार्टमेंट्स अपनी-अपनी प्रोसेस कर सकते हैं recruitment की। दूसरी इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण बात यह है कि जो आपका स्कोर होगा उस कॉमन एंट्रेंस टेस्ट का, जो National REcruitment agency कंडक्ट कराएगी, वो तीन साल तक वैलिड होगा। मतलब आप अगले तीन साल की अवधि तक, अगले तीन साल तक के टाइम पीरियड में कभी भी उसको यूज कर सकते हैं। ये जो अनाउंसमेंट था इसका, वो यूनियन बजट में भी करा गया था आ, हमारी फाइनेंस मिनिस्टर मिसेस निर्मला सीतारमन के द्वारा, और अब इसको कैबिनेट ने भी अपनी मंजूरी दे दी है। और चूँकि ये सारे Non Gazetted पोस्ट के लिए अप्लाई होगा, इंक्लूडिंग जो जो पब्लिक सेक्टर बैंक हैं, तो अभी जो एग्जाम होते थे जैसे आईबीपीएस का एग्जाम होता था, उसको भी अलग से देने की रिक्वायरमेंट नहीं होगी, वो सब भी इसी टेस्ट के अंदर हो जाएगा।
तो ये मेरे हिसाब से बहुत बड़ी खबर है और बहुत सारा इसमें फाइनेंशियली भी फ़ायदा होता है, क्योंकि अलग-अलग एग्ज़ाम में आप अप्लाई करते हैं, उसमें बड़ी प्रॉब्लम होती है, फिर आपने डेट्स का ध्यान रखना पड़ता है और बार-बार एग्ज़ाम सेंटर तक ट्रैवल अब आपको नहीं करना पड़ेगा। तो होप ये आपके लिए यूजफुल था। Again I would request you कि आप सब्सक्राइब करें चैनल को और लाइक करें और शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये बात पहुँच सके और आप तक भी हमारी जो वीडियोस हैं वो सबसे पहले पहुँचे। Thank you.